हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जंगल में गड़ा करके दफनाया गया ताप जानकारी के अनुसार गनेशा राम पुत्र फगलू राम देवासी सांडे राव हमेशा की तरह अपनी भेड बक्रियां चराने के लिए जंगल में गया हुआ था वहां बरसात के तेज बेहते पानी में अचानक साथ आठ बेड बक्रियों की पानी में डूबने से मौत हो गई मौके पर पहुंचे कोसलाव पशुचे किस साले के डॉक्टर रामेश्वर जी ने मृत बेड बक्रियों का पोस्माटम करवाया इसी भेड पालक गणेशा राम देवासी के पूर में भी जरीली फलियों के खाजाने से 12 बक्रियों की मौके पर ही मौत हो गई थी जागरुक टीवी के लिए सांधिराव से खास रिपोर्ट